Hello everyone, welcome to Krishna Coaching Center and today we are going to continue our chapter of class 11th history Paths to Modernization. यहाँ पर हमारा स्टार्ट होता है द स्टोरी ऑफ कोरिया। अब कोरिया के अंदर किस तरीके से उनको आज़ादी मिली, कैसे वो थे, उनकी हिस्ट्री के बारे में थोड़ा बहुत जानने का ट्राई करते हैं। तो लेट नाइनटीन सेंचुरी की अगर हम बात करें तो कोरिया में पता है क्या था, जो एक डायनेस्टी थी जॉजियन डायनेस्टी, वो 1392 से 1910 तक उनको रूल कर रही थी। बट लेट नाइनटीन सेंचुरी आते आते उनके अंदर ही कुछ सोशल स्ट्राइफ्स हो गए। बहुत ज़्यादा फॉरेन प्रेशर इंक्रीज होने लग गया था चाइना से, जापान से, वेस्ट से। सो जो कोरियन थे उन्होंने इम्प्लीमेंट किया कुछ Modernisation रिफॉर्म, जिसकी वजह से जो गवर्नमेंट स्ट्रक्चर था, डिप्लोमेटिक रिलेशन थे और जो आपका इंफ्रास्ट्रक्चर सोसाइटी था वो थोड़ा डेवलप हो सके। So after decades of political interference, बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस होने लग गई, तो जापान ने इन्हें एनेक्स कर लिया, जापान ने इन पे कब्जा कर लिया और इसको अपनी कॉलोनी बना लिया 1910 में। और जो 500 साल पुराना जोशन डायनेस्टी था वो अंत में आ गया, उसका अंत आ गया। अब जो कोरियन पीपल थे, ऑब्वियस सी बात है बहुत एंग्री होंगे इस चीज़ से, जापान के सप्रेशन से, क्योंकि उन्होंने उनके कल्चर को डिस्ट्रॉय किया और फोर्स कर रहे हैं वो उनके अंदर मिलने के लिए, जापान बनने के लिए। तो उनकी एक ही डिज़ायर थी, इंडिपेंडेंस। अब जो कोरियन थे अराउंड द कंट्री, खूब सारा डेमोन्स्ट्रेशन किया इन्होंने कॉलोनियल रूल के खिलाफ। इन्होंने एक जो थी प्रोविजनल गवर्नमेंट जो थी वो सेटअप करी, फॉरेन लीडर्स और इंटरनेशनल मीटिंग्स में अपील भेजी, जैसे कि कायरो, याल्टा, पोट्सडैम कॉन्फ्रेंसेस में। सो, इतना सब एफर्ट करने के बाद जो जापानीज़ कॉलोनियल रूल था ये लगभग 35 साल के बाद अगस्त 1945 में एंड हो जाता है, क्योंकि उस समय जापान हार चुका था वर्ल्ड वॉर टू में, जो हिरोशिमा नागासाकी में न्यूक्लियर बॉम्ब गिराए गए थे। अब जो कहा जाता है कि ये जो एफर्ट था ये आफ्टर जापान की डिफीट के बाद भी कंटिन्यू रहा था, क्योंकि इसके बाद भी उसको छोड़ने को तैयार नहीं था। तो काफ़ी सारे जो लोग थे, एक्टिविस्ट थे इनसाइड आउटसाइड जापान, सबने खूब सारी मेहनत करी। और उसके बाद क्या हुआ कि जो कोरिया था उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया था टेम्पररीली। कैसे? 38 पैरेलल उनके बीच में है, 38 पैरेलल से नॉर्थ और साउथ कोरिया डिवाइड होते हैं, क्योंकि जो सोवियत्स थे वो नॉर्थ को मैनेज कर रहे थे और ये जो यूनाइटेड नेशन था वो साउथ को मैनेज कर रहे थे। उन्होंने सोचा कि चलो अभी टेम्पररीली दो में डिवाइड कर देते हैं, बट वो चीज़ कभी भी टेम्पररीली नहीं रही, वो आज परमानेंट हो चुकी है। अब दो कोरियाज हैं आज के समय पे, North Korea and South Korea. So establish हो जाती है permanent at separate government in 1948।
अब पोस्ट वॉर, वॉर के बाद नेशन की क्या हालत थी? तो जून 1950 में कोरियन वॉर ब्रोकआउट होता है। अब देखिए जो दो, एक ही कोरिया था जो कि अब दो कोरिया बन रहा था, उन दोनों में लड़ाई हो जाती है। मतलब साउथ कोरिया रिसीव कर रहा था support from US led United Nation forces और नॉर्थ, नॉर्थ रिसीव कर रहा था कम्युनिस्ट चाइना से। मतलब आप ये देखिए इनडायरेक्टली भी चाइना और यूएस की कितनी लड़ाई रही है। तो it developed into a vintage proxy war of cold war era. जुलाई 1953 में तीन साल के बाद वॉर एंड होता है और एक अग्रीमेंट होता है, और जो कोरिया होता है ये रिमेन्ड अभी भी डिवाइडेड रहता है, अभी ये ऐसा नहीं है कि एक हो पाते हैं। अब कोरियन वॉर से ऐसा नहीं था कि सिर्फ मैसिव लॉसेज हुए थे लाइफ और प्रॉपर्टी के, इसके अलावा जो फ्री मार्केट इकोनॉमिक डेवलपमेंट थी उसमें डिले हुआ, डेमोक्रेटाइज डेमोक्रेटाइजेशन में डिले हुआ, डेमोक्रेसी देर से आई, प्राइस सडनली राइज हो जाते हैं जिसकी वजह से जो नेशनल एक्सपेंसेस थे, करेंसी इश्यूज होते हैं, ये सब हो जाते हैं। इंडस्ट्रियल फैसिलिटीज़ जो थी वो डिस्ट्रॉय हो जाती हैं और साउथ कोरिया फोर्स हो जाता है to rely upon economic assistance provided by USA. यानी कि साउथ कोरिया सिर्फ जीवित ही उन्हीं चीज़ों पे था जो यूएसए उनको दे दिया करते थे। साउथ कोरिया के फर्स्ट प्रेसिडेंट जो थे सिंगमैन री, वो इलेक्ट हुए थे 1948 में डेमोक्रेटिक प्रोसेस से ही, लेकिन जब कोरियन वॉर वगैरह हुए तो इसी बीच में उन्होंने क्या करा, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट्स ला दिया। अब इसकी वजह से ऐसा अमेंडमेंट लाए कि उनकी सरकार को कोई तोड़ ही नहीं सकता था। तो अप्रैल 1960 में सिटीजन्स ने प्रोटेस्ट किया इसके खिलाफ, जिसको अप्रैल रिवॉल्यूशन को के नाम से जाना जाता था, और Rhee was forced to resign. अब रिवॉल्यूशन के साथ एक जो एज एन इम्पीचर जो स्पिरिट ऑफ पीपल था, जो सप्रेस हो चुका था री एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, वो वापस से राइज होता है और वो डिमांड करते हैं किस चीज़ की, अपने राइट्स के लिए। हाउएवर जो डेमोक्रेटिक पार्टी एडमिनिस्ट्रेशन था, which took power after Rhee resignation, could not properly respond to citizen demand. अब देखिए डेमोक्रेटिक पार्टी का एडमिनिस्ट्रेशन उनके डिमांड को बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं दे सकता था क्योंकि उनकी खुद के अंदर ही इंटरनल डिवीजन कॉन्फ्लिक्ट हो सकते थे। सो जो रिफॉर्मिस्ट पॉलिटिकल पावर्स थे वो एमर्ज आउट होते हैं, स्टूडेंट्स का मूवमेंट ग्रो होता है यूनिफिकेशन मूवमेंट में, और जो मिलिट्री अथॉरिटीज़ थी ये इसको पॉजिटिवली नहीं देख रही थी। उनको लग रहा था भैया इस तरीके से तो पूरा कंट्री तबाह हो जाएगा। सो मई 1961 में जो डेमोक्रेटिक पार्टी गवर्नमेंट थी वो ओवरथ्रोन हो जाती है बाय अ मिलिट्री कूप, जिसके हेड होते हैं जनरल पार्क शुंग ही और अदर मिलिट्री अथॉरिटीज़।
अब वो मिलके उस पार्टी को हरा देते हैं और ऑब्वियस सी बात है, अब राज किसका? अब राज मिलिट्री का। तो rapid industrialisation under strong leadership तो अक्टूबर 1963 के अंदर एक इलेक्शन होता है और मिलिट्री कूप जो लीडर होते हैं पार्क शुंग ही, वो इलेक्टेड होते हैं एज अ प्रेसिडेंट। अब जो पार्क का एडमिनिस्ट्रेशन था, ये state led export oriented policy थी, ग्रोथ, इकोनॉमिक ग्रोथ उन्होंने बहुत ज़्यादा करवाई, फाइव इयर्स प्लान लेके आए, एक्सपेंडिंग एम्प्लॉयमेंट और कोरिया की कॉम्पिटिटिवनेस को बढ़ाने की इन्होंने खूब सारी कोशिश करी। 1960s से इनका इकोनॉमिक ग्रोथ का रेट बहुत ज़्यादा बढ़ने लग गया, क्योंकि जो पॉलिसी थी वो इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन से हटा के इन्होंने फोकस करना शुरू कर दिया था एक्सपोर्ट्स पे। तो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड पॉलिसी थी इनकी कि जितना ज़्यादा एक्सपोर्ट करेंगे उतना पैसा हमारी कंट्री में आएगा। अब गवर्नमेंट सपोर्ट करती थी labour industry labour intensive light industrial product जैसे कि टेक्सटाइल, गारमेंट्स, जिसमें कोरिया को बहुत एडवांटेज मिल रहा था। 1960s से 1970s के बीच में ये फोकस वापस से शिफ्ट कर दिया जाता है हैवी और केमिकल इंडस्ट्रीज़ पे, जैसे कि steel, non ferrous machinery, ship building, electronic, chemicals, ताकि इकोनॉमिक ग्रोथ जो रेट हो वो और भी ज़्यादा बढ़ पाए। इन 1970 जो न्यू विलेज था सैमुअल मूवमेंट वाज इंट्रोड्यूस। अब इस मूवमेंट के थ्रू एनकरेज करा गया रूरल पॉपुलेशन को कि वो बाहर की तरफ आए, मोबिलाइज करें और एग्रीकल्चर जो सेक्टर है उसमें और ज़्यादा डेवलपमेंट Modernisation लेके आए। ये कैंपेन इसने एम किया reforming spirit of the people पे, जिसकी वजह से जो लोग हैं वो क्या करें कि अपनी पावर को एक तरीके से पहचानें। अब देखिए जो campaign aimed at reforming the spirit of the people from being passive and disheartened to becoming active and hopeful, कि पहले वो बहुत ज़्यादा अपनी बुरी हालत की वजह से डिसहार्टेंड हो चुके थे, बहुत दुखी हो चुके थे, वो एक्टिव और पावरफुल, एक्टिव एंड होपफुल बन सकें। Rural people were empowered to help themselves, rural people एक दूसरे को हेल्प करते थे, खुद को हेल्प करना शुरू कर दिए थे उन्होंने। अब जो कोरिया था वो ऑब्वियस सी बात है डेवलप हो रहा था, जो आज के समय पे भी कोरिया शेयर कर रहा है नॉलेज और experiences from this movement and developing countries, जो कि सैमुअल मूवमेंट को अडॉप्ट करना चाहते हैं, उसके प्रिंसिपल्स को अपनाना चाहते हैं ताकि वो अपने डेवलपमेंट को आगे बढ़ा सकें। अब कोरिया ने अचीव किया इकोनॉमिक ग्रोथ, क्योंकि रीज़न क्या थे वहाँ पे इस समय लीडर्स स्ट्रॉन्ग थे, वेल ट्रेन्ड ब्यूरोक्रेट्स थे, एग्रेसिव इंडस्ट्रियलिस्ट थे और लेबर फोर्स बहुत ज़्यादा कैपेबल थी। उसके अलावा जो एम्बिशियस एंटरप्रेन्योर्स थे, इन्होंने गवर्नमेंट के इंसेंटिव पे बहुत अच्छा रिएक्ट किया, अच्छा रिस्पॉन्ड किया और नई इंडस्ट्रीज़ वगैरह डेवलप करी। उसके अलावा एक मेन चीज़ क्या थी कि कोरिया का एजुकेशन लेवल बहुत हाई था। अब एजुकेशन लेवल हाई होने की वजह से वहाँ की जो लेबर थी वो बहुत ज़्यादा समझदार थी, वो कोई भी न्यू पॉलिसी को बहुत तेज़ी से अडॉप्ट कर लेती थी, बहुत जल्दी से एक्वायर कर लेती थी और नई टेक्नोलॉजी सीखने में उनको बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता था।
तो जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट एंड कोरिया का हाई डोमेस्टिक सेविंग रेट था, उसने हेल्प करा इसको हैवी इंडस्ट्रीज़ लगाने में। और जो साउथ कोरियन वर्कर थे, इन्होंने कंट्रीब्यूट किया ओवरऑल इकोनॉमिक डेवलपमेंट में। जो इकोनॉमिक ग्रोथ था, वो फाउंडेशन था Park administration long power long term power का। अब पार्क ने क्या करा, रिवाइज कर दिया कॉन्स्टिट्यूशन को so that he could run a third term, यानी कि तीसरी बार वो इलेक्ट हो सके, इसलिए उसने अपने हिसाब से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड कर दिया 1971 में। अब अक्टूबर 1972 में पार्क ने पार्क ने डिक्लेयर कर दिया और इम्प्लीमेंट कर दिया यूसीन कॉन्स्टिट्यूशन, जिसने प्रेसिडेंट को एक तरीके से परमानेंट बना दिया, यानी कि which made permanent presidency possible. मतलब यूसीन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर प्रेसिडेंट के पास कंप्लीट अथॉरिटी थी। किस किस चीज़ की अथॉरिटी? लेजिस्लेशन की, ज्यूरिसडिक्शन की, एडमिनिस्ट्रेशन की, और उसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी थे कि वो अपील कर सके किसी भी एक लॉ को एज एन इमरजेंसी मेजर। अब जो प्रेसिडेंट था वो एक तरीके से एब्सोल्यूट अथॉरिटी बन चुका था, तो जो प्रोग्रेस थी डेमोक्रेसी की ना, वो सस्पेंड हो चुकी थी, यानी कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो हो रहा था बट डेमोक्रेसी सस्पेंड हो चुकी थी। उसके अलावा जब सेकेंड ऑयल क्राइसिस आता है 1979 में, तो उसने एज अ हिंड्रेंस काम किया था इकोनॉमिक पॉलिसी में, यानी कि ये कंट्री बहुत ज़्यादा पैसा लगा चुकी थी केमिकल इंडस्ट्री में, बट वो फेल होने की वजह से इसका पैसा डूबने के चांसेस बहुत ज़्यादा थे। अब जो स्टूडेंट्स थे, स्कॉलर्स थे और जो अपोजिशन था, उसने कंटिन्यूसली डेमोन्स्ट्रेट किया against Yusin constitution as a Park administration invocation और इमरजेंसी मेजर्स। लोग इसके खिलाफ लड़ाई करने लग गए। ऑब्वियसली बात है, जब तक फ़ायदा दिख रहा है तब तक तो तुम कुछ भी करो, लेकिन जैसे ही नुकसान होने लगे तो तुम्हें सारी पॉलिसी खराब लगने लगेंगी और लोग जागरूक हो गए इस चीज़ के ऊपर। अब जो पार्क का एडमिनिस्ट्रेशन था ये ख़त्म हो जाता है अक्टूबर 1979 में, जब पार्क शुंग ही को असैसिनेट कर दिया जाता है, मरवा दिया जाता है। अब economic growth continued and call for democratization. जो डिज़ायर थी डेमोक्रेसी की वो पार्क शुंग की डेथ के साथ और भी ज़्यादा बढ़ गई। बट दिसंबर 1979 में अनदर मिलिट्री कूप होता है, मिलिट्री अटैक्स होते हैं। मिलिट्री कूप का मतलब क्या, उसी देश की मिलिट्री ने उस देश पे रूल करना शुरू कर दिया। अब इस टाइम जो लीडर थे वो कौन थे, वो थे शुंदो हुआन। और इन मई 1980 बहुत सारे प्रोटेस्ट थे की सिटीज़ में अराउंड द नेशन वो हुए। वो कर कौन रहा था, वो स्टूडेंट्स कर रहे थे, सिटीज़न कर रहे थे। और उनकी डिमांड क्या थी, उनकी डिमांड थी डेमोक्रेसी हो, मतलब they were demanding democracy in the face of Chun's military factions, कि उन्हें लगा कि हम चूज़ करें किसी अगर लीडर को चूज़ करें तो।
मिलिट्री फैक्शन ने सप्रेस किया डेमोक्रेसी मूवमेंट को, उन्होंने मार्शल लॉज लगा दिए, मिलिट्री लॉज लगा दिए पूरे कंट्रीज़ के अंदर। और उस समय जो सिटीज़ थी ग्वांगजू, उसमें स्टूडेंट और सिटीज़न वो बैक डाउन नहीं हुए, उन्होंने अपनी डिमांड कंटिन्यू रखी मार्शल लॉ एंड होने की, और इसको ग्वांगजू डेमोक्रेटाइजेशन मूवमेंट बोला जाता है। हाउएवर जो शुन मिलिट्री फैक्शन था वो सप्रेस हुआ, उन्होंने सप्रेस किया जो डेमोक्रेटा डेमोक्रेटाइजेशन का प्रोटेस्ट था। But later on Shun become president, वो प्रेसिडेंट ही बन जाते हैं, डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, वही यूसिन कॉन्स्टिट्यूशन के ही द्वारा। अब जो शुन एडमिनिस्ट्रेशन था, क्या इसने कुछ अच्छा भी किया? हाँ जी, इसने क्या अच्छा किया, इसने जो डेमोक्रेसी के जो डेमोक्रेसी का डिमांड कर रहे थे उसको तो दबाया ही दबाया। उसको क्या था कि हम अगर डेमोक्रेसी लाएँगे तो लोग सही रूलर नहीं चुन पाएँगे, मैं इस कंट्री का सही रूलर हूँ और मैं इसे बहुत अच्छी जगह पहुँचा सकता हूँ। तो उसने क्या करा, उसने इंटरनेशनली वर्क करना स्टार्ट कर दिया और उसके रेन में सच में इंटरनेशनल इकोनॉमिक बूम आता है। शून का जब एडमिनिस्ट्रेशन आया तो उस समय जो रेट था, इकोनॉमी रेट, वो लगभग 1.7 परसेंट था 1980 में, बट वो 1983 में राइज होके 13.2 परसेंट तक चला जाता है। आप ग्रोथ देख रहे हैं कितनी ज़्यादा हुई है। और जो महँगाई थी, ऐसा नहीं था कि इसके साथ महँगाई भी बढ़ गई, महँगाई बहुत कम रही थी। अब इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुए तो अर्बनाइजेशन हुए, लोग शहरों में शिफ्ट होना शुरू हो गए, एजुकेशन लेवल इम्प्रूव हुआ, मीडिया का एडवांसमेंट होता है। एज अ रिजल्ट जो सिटीजन का सेल्फ अवेयरनेस था अबाउट पॉलिटिकल राइट्स वो ग्रो होना शुरू हो गया। और जो डिमांड थी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की कि अब जी अब डायरेक्ट इलेक्शन होना चाहिए, क्योंकि लोग समझदार हो गए, लोगों के पास पैसा हो गया, अब लोग अपनी डिमांड रख सकते थे, तो उन्होंने ऐसा ही किया, उन्होंने अपनी डिमांड रखनी स्टार्ट कर दी। मई 1987 के अंदर जो शुन एडमिनिस्ट्रेशन था उसने क्या करा, उसने एक गलती कर दी, उसने एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट को मरवा दिया डेथ बाय टॉर्चर, क्योंकि वो उसके खिलाफ बोल रहा था। अब लोग इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए। सिटीजन्स बहुत ही बड़ी मात्रा में पार्टिसिपेट करते हैं large scale struggle for democratization. June democracy movement कहलाता है ये, जिसमें लाइक बहुत सारे लोगों का पार्टिसिपेशन था, सिर्फ स्टूडेंट ही नहीं, मिडिल क्लास भी इसके अंदर इन्वॉल्व थी। और कोरिया के अंदर मिडिल क्लास बहुत सारी है। अब इतने सारे एफर्ट लगाए उन्होंने कि जो शुन का एडमिनिस्ट्रेशन था, it was forced to make a revision in the constitution और अलाउ कर दिया उन्होंने डायरेक्ट इलेक्शन को, और एक नया चैप्टर शुरू होता है कोरियन डेमोक्रेसी के अंदर।
अब जो कोरियन डेमोक्रेसी थी, उसमें ऐसा नहीं था कि सब कुछ ठीक हो जाएगा डायरेक्ट डेमोक्रेसी के आने के साथ साथ। वहाँ पर अब आईएमएफ क्राइसिस आता है। आईएमएफ क्राइसिस का क्या मतलब है कि नए कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग जो फ़र्स्ट डायरेक्ट इलेक्शन थे सिंस 1971 वो हेल्ड होते हैं दिसंबर 1987 में। But due to opposition party failure to unite एक फेलो मिलिट्री लीडर ही था, जो मिलिट्री फैक्शन का ही फेलो मिलिट्री लीडर था, राहत वो वो इलेक्ट हो जाता है। अब कोरिया ने कंटिन्यू करा अपना पाथ ऑफ़ डेमोक्रेसी बट फिर भी इनडायरेक्टली इलेक्ट कौन हो गया जी? डायरेक्ट डेमोक्रेसी में भी कोई एक मिलिट्री रूलर ही। अब 1990 में एक लॉन्ग टाइम अपोजिशन लीडर जो किम यंग सैम थे, इन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया रो की पार्टी के साथ और क्रिएट किया एक लार्जर रूलिंग पार्टी। अब दिसंबर 1992 में किम एक सिविलियन जो थे, वो इलेक्टेड होते हैं as a president after decades of military rule. इस इलेक्शन के साथ जो कॉन्सिक्वेंट डिसोल्यूशन था मिलिट्री पावर का वो हो जाता है और डेमोक्रेसी आगे की तरफ़ बढ़ना शुरू करती है। अब इनकी पॉलिसी भी एक्सपोर्ट ड्रिवन पॉलिसी थी। इन्होंने भी एक्सपोर्ट पे ज़्यादा ज़ोर देने की बात करी। इन्होंने ग्लोबल प्रोमिनेंस की बात करी और गवर्नमेंटल सपोर्ट के साथ जो कोरिया के इंडस्ट्रियलिस्ट वगैरह थे, इन्होंने capital intensive heavy chemical industry में इन्वेस्ट किया, इलेक्ट्रॉनिक में इन्वेस्ट किया और इंडस्ट्रियल और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर वो वापस से डेवलप करने लग गए। अब meanwhile under increasing neo liberalist pressure to open its market. अब देखिए उन्होंने एक्सपोर्ट तो ओपन कर रखा था, लेकिन मार्केट टोटली ओपन नहीं था। इनको अभी भी डर था कि कहीं कोई और कंट्री रूल ना करे। तो जो न्यू लिबरलिस्ट थे, जो नए लिबरल आइडियाज़ वाले लोग थे, नए आज़ाद ख्यालों वाले लोग थे, उन्होंने प्रेशर करा गवर्नमेंट पे कि वो मार्केट को ओपन कर दें। अब जो किम का एडमिनिस्ट्रेशन था, इसने लोगों के प्रेशर पे ज्वाइन किया organisation of economic cooperation and development OECD 1996 में और अटेम्प्ट किया कि कोरिया की इंटरनेशनल कॉम्पिटिटिवनेस को बढ़ाया जा सके। बट इससे उनको कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, इनफैक्ट नुकसान ही हो गया। ट्रेड डेफिसिट बढ़ गए उनके, क्योंकि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ठीक से मैनेज नहीं थे, बिजनेस ऑपरेशंस बेकार थे और जो कोरिया का फॉरेन करेंसी क्राइसिस बहुत ज़्यादा मुसीबत उसको 1997 में आ जाती है और इसकी वजह से उसको आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से कुछ पैसे बहुत ही इमरजेंसी में उधार लेने पड़ते हैं। आईएमएफ से कोई भी कंट्री मुसीबत के समय पे उधार ले सकती है, मेजरली जो उसके मेंबर्स हैं वही। अब साइमल्टेनियस एफर्ट्स हुए to improve the country's economic constitution और कंट्री एक्टिवली, अब क्या हुआ जी, उन्होंने बहुत सारा लोन तो ले लिया, बट लोन चुके कैसे? फिर देखिए पता है कितनी अच्छी बात हुई यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ गवर्नमेंट ही नहीं, एक एक सिटीजन ने एक्टिवली कंट्रीब्यूट किया तो कि जो फॉरेन लोन पेमेंट हो वो थ्रू गोल्ड कलेक्शन मूवमेंट। लोगों ने अपने घरे घरों से थोड़ा थोड़ा सोना, जिसके पास ज़्यादा था सबने गोल्ड दिया और कंट्री जो थी उसने लोन रिपे कर दिया आईएमएफ का। यानी कि आप ये देखिए यूनिटी में कितनी ताकत है, इनकी एकता कितनी बड़ी थी। अब 1997 दिसंबर के अंदर long time opposition party leader Kim Dae Jung elect होते हैं as a president for the first time in Korea और एक पीसफुल ट्रांसफ़र ऑफ पावर था, यानी कि ऐसा नहीं था इस चीज़ पे लड़ाई झगड़े चल रहे थे, it was very much peaceful. फिर second peaceful transfer of power होता है 2008 में, जब एक कंजर्वेटिव ली मियोंग बाक इलेक्ट होती है फर्स्ट, इलेक्ट होती है फर्स्ट प्रेसिडेंट और following the progressive Roh Moo Hyang administration. अब 2012 में कंजर्वेटिव पार्क ग्यून हाई वो इलेक्ट होती हैं as a first female president. नाम याद रखिएगा, पार्क ग्यून हाई जो फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट थी। अब सुन के बड़ा अच्छा लगा भाई कि हाँ ठीक है, फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट हो जाती है। बट उनको जो सपोर्ट मिला था because of political legacy of her father, जो कि पार्क शुंग ही थे। जी हाँ, उन्हीं की बेटी थी ये। बट इन अक्टूबर 2016 ये लाइट में तब आती हैं जब कुछ सीक्रेटली गवर्नमेंट अफेयर्स में कुछ पकड़ी जाती हैं, नेशन वाइड प्रोटेस्ट होते हैं, जिसकी वजह से उनका इम्पीचमेंट और रिमूवल हो जाता है इन मार्च 2017। और मई 2017 में जो मून जाई इन थे वो इलेक्ट होते हैं as a president in a peaceful transfer of power for the very third time. So इस पार्ट को हम यहीं तक रखते हैं, इसका अगला पार्ट हम कवर करेंगे अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन या क्वेरी है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। I will try to answer each and every query as soon as possible. So thank you so much. Meet you all in my next video. Thank you.